हेलो दोस्तों नमस्ते, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Bihari educator में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं NTPC CBT-2 mains 2017 के क्वेश्चन को, ठीक है, और मैथ का पेपर मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। और ये पेपर किस डेट का है भाई, तो 19/1/2017 का पेपर है और nd shift का पेपर है। जब मैं इस पेपर को डिस्कस कर दूंगा तो आपका सिर्फ और सिर्फ एक पेपर बच जाएगा, वो है थर्ड शिफ्ट 19 तारीख वाला, तो उसको भी किसी न किसी दिन डिस्कस करा दिया जाएगा। और इससे पहले का पेपर का सोल्यूशन नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं और क्वेश्चन डिस्कस कर देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन का वेटेज बहुत ही कम है और बहुत लो कैटेगरी का क्वेश्चन जो है पूछा गया था आपके एग्जाम 2017 में, ठीक है। अच्छा समझिए, बोला कि रेखा जो है 25 मिनट में 15 पन्ना पड़ती है तो 45 मिनट में कितना पन्ना पड़ेगी। कितना सिंपल है ना, 25 मिनट में 15 पन्ना, तो एक मिनट में कितना पन्ना पड़ेगी, तो पंद्रह बट्टे पच्चीस पन्ना। तो बोल रहा है 45 मिनट में, तो 45 मीटर में मिनट में कितना पन्ना पड़ेगी, तो पच्चीस पंद्रह बट्टे पच्चीस मल्टीप्लाई बाई पैंतालीस, पाँच नवा पैंतालीस, पचास पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह, नौ तिया सत्ताईस पन्ना पड़ जाएगी, ठीक है, सत्ताईस पन्ना। नेक्स्ट बोले कि 15 आदमी एक काम को 20 दिन में कर सकते हैं और 10 आदमी इससे दोगुने काम को समाप्त करने के लिए कितने दिन लगा लेंगे, ठीक है। डायरेक्ट प्रोपोर्शन लगा दीजिए। प्रोपोर्शन क्या कहता है, एम वन डी वन बच्चे में W one is equal to M two D two W two, ठीक है। ये सब लोगों को पता होगा यार, ऐसा कोई भी बंदा नहीं होगा जो जनरल कंपटीशन की तैयारी करता होगा और वो थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तब, यानी कि टाइम एंड वर्क पढ़ भी नहीं किया है तो कहाँ से पता चलेगा। टाइम एंड वर्क आप किसी भी लोकल से लोकल टीचर से पढ़े होंगे तो ये चीज आपको बताया गया होगा, ठीक है। तो पंद्रह आदमी बीस दिन, काम पहले एक यूनिट है। अब बोल रहा है कि दस आदमी कितने दिन लेंगे, तो मान लेते हैं यक्स दिन। अब काम कितना हो जा रहा है, तो काम दोगुना हो जा रहा है, यानी कि दो यूनिट हो जा रहा है, ठीक है। ये हो जाएगा दस दूना के बीस, कितना हो गया पंद्रह दूना के तीस दूना के साठ, यानी यक्स बराबर हो गया साठ दिन। नेक्स्ट बोला कि यदि क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का 35% है तो लाभ परसेंट है, समझिएगा। एसपी का 35% है, मान लेते हैं कि एसपी जो है सौ यूनिट है तो सौ का पैंतीस परसेंट पैंतीस हो जाएगा, तो सीपी हो जाएगा पैंतीस यूनिट। तो अब बोल रहा है लाभ, तो हमेशा लाभ और हानि हम लोग सीपी पर देखते हैं, तो देख लीजिए ये थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लीजिए रेशियो में, पांच सात हो जाएगा पैंतीस, पांच बीस हो जाएगा सौ। सात से बीस पर जाने की कितना, सात से बीस में जाने पर कितना की वृद्धि, तो आप कहेंगे तेरह की वृद्धि ओवर सेवन मल्टीप्लाई बाई सौ, यानी आपका आ गया तेरह सौ बट्टे में सात। कटेगा तो नहीं, और दशमलव में आपका आंसर आएगा सात एक कम सात कर लीजिए, छह हो जाएगा, सात आठे हो जाएगा छप्पन, चार सात पांच पैंतीस, यानी कि वन एट फाइव, यानी एक सौ पचासी पॉइंट समथिंग आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट।
बोल रहा है कि एक धनराशि की साधारण ब्याज आठ परसेंट वार्षिक दर पर पांच और छह वर्षों में परिपक्व परिपक्वता यानी मैच्योर राशि ग्यारह सौ बीस रुपया और ग्यारह सौ चौरासी रुपया है, तो मूलधन देखिए पांच बरिस में इतना और छह बरिस में इतना, यानी कि एक बरिस का अंतर है और प्रत्येक बरस ब्याज आपको आठ परसेंट मिला है, क्योंकि साधारण ब्याज में प्रत्येक वर्ष ब्याज आपको समान होता है, तो आठ परसेंट का यहाँ पर आ, मिल रहा है, लेकिन क्वेश्चन में कितना का अंतर दे दिया, तो ग्यारह सौ बीस से ग्यारह सौ चौरासी, यानी कि अंतर आ गया चौसठ रुपया का, चौसठ रुपया का। तो बोल रहा है मूलधन, तो मूलधन हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकाल दीजिए, कितना सिंपल है ना, ये अट्ठुम अट्ठुम हो जाएगा चौसठ, ये हो जाएगा आठ सौ, ठीक है, आठ सौ रुपया। नहीं समझ में आएगा बाद में भी आप पूछ सकते हैं, क्योंकि ये रिकॉर्डेड वीडियो है। बोला दो संख्याओं का लसा आपको अड़तालीस है भाई, और इन दो संख्याओं का अनुपात इतना है, तो संख्याओं का योग अनुपात सबसे पहले देख लीजिए, तो तीन से सब में गुणा कर देंगे तो ये तीन एक कम तीन हो जाएगा और ये हो जाएगा दो, संख्या तीन अनुपात दो के अनुपात में है, ठीक है। एलसीएम अड़तालीस है, तीन दो में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो तीन दूना के छह हो जाएगा और छह का वैल्यू अड़तालीस है, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो छह आठ अड़तालीस यानी कि आठ। तो बोला कि संख्याओं का योग तो कितना हो जाएगा, तो तीन दो पांच यूनिट, एक यूनिट का वैल्यू आठ, तो पांच यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, आठ पांच चालीस। नेक्स्ट बोले कि एक पहिए का व्यास आपको चौरासी है, तो व्यास यानी कि डायमीटर चौरासी है, तो रेडियस कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि दो चौके आठ, दो दूना के चार, बयालीस सेंटीमीटर। इतना बात तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बोले कि सात सौ बानवे मीटर की दूरी तय करने के लिए इसे कितने चक्कर लगाना पड़ेगा। सबसे पहले एक बात बताता हूं, इसको याद रखना, पहिए की परिधि बराबर क्या होता है, परिधि बराबर, इस पॉइंट को याद रखिएगा तो आपका क्वेश्चन बन जाएगा। परिधि बराबर होता है एक चक्कर में तय की गई दूरी, एक चक्कर में तय की गई दूरी, बस इसी पॉइंट को लगाना, ठीक है। परिधि होता है टू पाई आर, यानी टू पाई आर में एक चक्कर में जो दूरी लगाएगी, यानी जो दूरी तय करेगी, ठीक है। तो अगर टू पाई आर में एक चक्कर हो रहा है तो एक में कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे एक बट्टे टू पाई आर चक्कर, ठीक है। अरे टू पाई आर मीटर है, टू पाई आर आपको परिधि निकालेंगे तो मीटर में आएगा, यहाँ पर सेंटीमीटर दिया है तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो एक सेंटीमीटर बराबर एक बटे में टू पाई आर हो जाएगा, ठीक है। तो हमें पता करना है सात सौ बानवे मीटर की दूरी, तो सात सौ बानवे मीटर की दूरी तय करवाना है तो सात सौ बानवे से गुणा कर दीजिए, यानी कि one upon two pi r multiply by सात सौ बानवे। लेकिन सेंटीमीटर में सारा मामला चल रहा था, यहाँ पर मीटर आ गया तो सौ से और भी गुणा कर दीजिए दोस्त, ठीक है, ताकि ये सेंटीमीटर में हो जाए। एक बट्टे में दो हो जाएगा। रेडियस कितना दिया है, तो रेडियस दिया है बयालीस, ठीक है, बयालीस। और एक काम करते हैं ना, ठीक है, एक काम करते हैं, चाहे चलिए ठीक है, वो बाद में समझा देंगे आपको, अभी समझाने लगूंगा तो टाइम ज्यादा चला जाएगा, ठीक है।
तो हो जाएगा बाईस बट्टे में सात, तो सात चला जाएगा ऊपर, और पाई का वैल्यू बाईस बट्टे सात, रेडियस कितना है तो रेडियस है बयालीस, ठीक है बयालीस मल्टीप्लाई बाई हो जाएगा सात सौ बानवे मल्टीप्लाई बाई सौ, ठीक है। उस चीज को मैं बाद में आपको समझाऊंगा दोस्त, टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। वो चीज क्या थी अभी मैं समझा नहीं सकता हूं, ठीक है। दो दुना के चार दुना के आठ, काटिए काटिए, काटना तो पड़ेगा, ग्यारह सात सतहत्तर, ठीक है, ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह दूना के बाईस, ग्यारह सात सतहत्तर, ग्यारह दूना के बाईस, ठीक है, कट जाएगा। दो दूना के चार, चार से अठारह बार में कट जाएगा, ठीक है। छह सात बयालीस, छह तीन अठारह हो जाएगा, सात सात कैंसिल हो जाएगा, तीन सौ, यानी कि तीन सौ चक्कर आपका आंसर हो गया, ठीक है, तीन सौ चक्कर। नेक्स्ट चौबीस, चलिए छब्बीस को क्वेश्चन का सिलसिला जो है आ, आगे पीछे सब करके दिया है बुक में, ठीक है। ये देखो नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, समझिए। ये क्या किया है कि आठ सात करे करेगा, दो का क्यूब माइनस एक आठ हो जाएगा, पांच चार का क्यूब कीजिए तो चार चौके सोलह, तीन तीन नौ, तीन का क्यूब कर दीजिए, एक घटा दीजिए, ये हो जाएगा चार का क्यूब माइनस एक, इसी प्रकार से पांच का क्यूब माइनस वन, इसी प्रकार से हो जाएगा आपको छह का क्यूब माइनस वन, छह का क्यूब दो सौ सोलह माइनस एक कितना हो जाएगा दो सौ पंद्रह। जीरो को भी आप लिख सकते हैं एक का क्यूब माइनस वन, क्योंकि एक का क्यूब एक ही हो जाएगा, एक माइनस एक जीरो, ठीक है। नंबर सीरीज की बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। नेक्स्ट बोला बारह आदमी या चौबीस लड़का किसी काम को बीस दिन में, बारह आदमी या फिर यानी कि बराबर चौबीस लड़का किसी काम को बीस दिन में, यानी एक आदमी की बात किया जाए तो एक आदमी दो लड़का के बराबर है, ठीक है, क्योंकि बारह एक कम बारह, बारह दूना के चौबीस, यानी कि दो लड़का। किसी एक को ले लीजिए, जैसे मैं आदमी को ले लेता हूं तो बारह आदमी जो है मेरे भाई, एकदम आसान का क्वेश्चन है, समझिए, किसी काम को बीस दिन में कर रहे हैं तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे मेन को डे में डिवाइड कर दीजिए, आप मेन को डे से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो बारह मल्टीप्लाई बाय बीस हो जाएगा टोटल वर्क। ये हो गया टोटल वर्क। अब बोला कि चौबीस आदमी और बारह लड़के उसी काम को कितने दिन में करेंगे, तो चौबीस लड़का, अरे चौबीस आदमी, तो चौबीस आदमी कर लीजिए प्लस बारह लड़का, तो एक लड़का, एकदम आराम से समझना है कि लड़का यहाँ पर बारह है मेरे भाई, तो दो लड़का बराबर एक आदमी, तो लड़का यहाँ पर दो छह गुना है, ठीक है, दो छह गुना है तो आदमी आपका छह हो जाएंगे, ठीक है, आदमी छह हो जाएंगे। अरे बारह गो लड़का, दो गो आदमी, दो गो लड़का बराबर एक आदमी, तो बारह गो लड़का बराबर छह गो आदमी होंगे, सिंपल समझिए ना, हो जाएगा चौबीस छत्तीस, यानी कि बारह मल्टीप्लाई बाई बीस बटे में तीस, बीस दस दुना के बीस, दस तिहाई तीस, तीन चौके बारह, चार दुना के आठ, यानी कि आठ दिन, ठीक है। नेक्स्ट बोला कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल क्रमशः एक सौ इक्कीस वर्ग सेंटीमीटर वर्ग मीटर और चौसठ वर्ग मीटर है। यदि पहले त्रिभुज का माध्यिका बारह पॉइंट वन है तो दूसरे त्रिभुज की माध्यिका। आपको कई बार एक चीज बताया था, लेकिन आज बता रहा हूं दूसरा कुछ अलग चीज।
सिर्फ सुनना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उसकी भुजाओं के स्क्वायर के अनुपात के बराबर होती है। ये आपको कंसेप्ट समझा दिया गया था, लेकिन एक बात और याद रखिए कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात उसके माध्यिका के वर्ग, माध्यिका के स्क्वायर के अनुपात के बराबर होता है। ये भी आपको थ्योरम होता है। माध्यिका भी कहे तो उसका स्क्वायर कर दीजिए, अगर भुजा भी कहे तो उसका स्क्वायर कर दीजिए। जैसे देखिए ना, इसका क्षेत्रफल 121 है, दूसरा वाला का चौसठ है, पहला वाला का माध्यिका 12.1 है, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए, और दूसरा वाला का माध्यिका नहीं पता है तो यक्स लिख दीजिए और यक्स का होल स्क्वायर कर दीजिए ना, ठीक है। और भुजा रहता तो वही हम लोग सिंपल फंडा अप्लाई करते हैं। ये देखिए 121 को क्या लिख सकते हैं, तो आप कहेंगे कि 11 का स्क्वायर और चौसठ को लिख सकते हैं 8 का स्क्वायर, ठीक है, बराबर हो जाएगा 12.1, यानी कि 121 बटे में हम लिख देते हैं 10, ठीक है, क्योंकि दशमलव हटेगा तो 10 आएगा नीचे, हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर स्क्वायर स्वाहा हो गया, ठीक है। 11 से भी कट गया 11 बार में, ठीक है, दो चौके कट जाएगा 8, दो पांचे दस, कितना आ जाएगा चौवालीस बटे में पांच, यानी कि चौवालीस बटे में पांच बराबर आ गया यक्स, यानी कि 8.8 मीटर, ठीक है, 8.8 मीटर। बढ़िया क्वेश्चन है। नेक्स्ट, ए का मान ज्ञात करना है मेरे भाई, सिंपल सा बात है, डायरेक्ट तिर्यक गुणा कर लीजिए, हो जाएगा सात ए प्लस हो जाएगा अट्ठाईस बराबर हो जाएगा पांच ए माइनस हो जाएगा दस, ए हो जाएगा दो ए बराबर अट्ठाईस दस कितना हो जाएगा, ए निगेटिव हो जाएगा तो अड़तीस, यानी माइनस अड़तीस, तो ये बराबर कितना हो जाएगा माइनस उन्नीस, माइनस उन्नीस, ठीक। नेक्स्ट बोले कि एक धनराशि साधारण ब्याज की वार्षिक दर से पांच वर्षों के लिए निवेश की जाती है, यदि ब्याज की दर दो परसेंट अधिक होती तो तीन सौ रुपया अधिक प्राप्त होता, ठीक है। तो निवेश की गई राशि देखो भाई दो परसेंट अधिक होता तो पांच पर, माफ कीजिएगा, तो पांच बरिस में अगर दो दो परसेंट अधिक होता है तो कितना परसेंट अधिक हो जाएगा, तो आप कहेंगे दस परसेंट, और दस परसेंट यहाँ पर अधिक हो गया, लेकिन क्वेश्चन बोला है तीन सौ, तो तीन सौ कर दीजिए, तो एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा तीस रुपया। तो बोला है निवेश की गई राशि यानी कि हंड्रेड परसेंट, ठीक है, तो हो जाएगा तीस पर एक शून्य और दो शून्य और बैठा दीजिए, यानी कि तीन हजार, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बोले कि 2011 के दौरान किस डिवीजन का प्रदर्शन अपेक्षाकृत बेहतर था भाई। 2011 के दौरान देख लीजिए, 11 के दौरान डब्ल्यू एक सौ तीस है, एक्स एक सौ चौंतीस है, वाई एक सौ चौदह है और जेड एक सौ आठ है। तो सबसे बढ़िया प्रदर्शन पूछ रहा है, सबसे बढ़िया यक्स का है, तो यक्स मार लीजिए ऑप्शन डी। ये तो सिंपल ये सब बनाया गया क्वेश्चन है, ठीक ठीक है, बाद में समझा भी दूंगा अगर नहीं समझ में आएगा तो बनाया गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट, और यही क्वेश्चन आपको नंबर दिलवाता है, ध्यान से स्क्रीनशॉट ले के देख लीजिएगा, ठीक है। टाइम नहीं इसलिए मैं ज्यादा आपको कैलकुलेटिव वाला क्वेश्चन पर ध्यान नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। बोले कार पी एक निश्चित दूरी को छियासठ किलोमीटर पर आवर की चाल से ग्यारह घंटों में तय करता है, तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तो टोटल डिस्टेंस यहाँ पर हो जाएगा दूरी दूरी बराबर चाल मल्टीप्लाई बाई समय, यानी कि ग्यारह छके छाछठ के छह, ग्यारह छके छाछठ, चार सत्तर दो बहत्तर, सात सौ छब्बीस किलोमीटर।
अब क्या बोला है कि Q इतने ही समय में P की अपेक्षा 242 मीटर अधिक दूरी तय करता है। Q जो है कितना दूरी तय कर दिया मेरे भाई, तो 242 अधिक, तो 242 और जोड़ दीजिए तो हो जाएगा चार दो छह, सात दो नौ, नौ सौ अड़सठ। Q जो है नौ सौ अड़सठ किलोमीटर डिस्टेंस तय कर दिया, लेकिन बोला इतना ही समय में, तो समय आपको ग्यारह ही है, तो बोला है कि चाल क्या है, तो चाल बराबर क्या हो जाएगा, दूरी बट्टे में समय। दूरी है नौ सौ अड़सठ और समय ग्यारह पहले ही जितना है, तो ग्यारह आठ अट्ठासी, बच गया अट्ठासी दो नब्बे, दो छह दो आठ, ग्यारह आठ अट्ठासी, अट्ठासी किलोमीटर पर आवर, ठीक है। नेक्स्ट बोला अस्सी का साठ परसेंट का सात बाई आठ कितना है, सात बाई आठ है, ठीक है, सात बाई आठ है, तो अस्सी का साठ परसेंट यानी कि साठ बट्टे सौ का सात बट्टे आठ निकाल दीजिए। बीस तिहाई साठ, बीस पाँचे सौ, आठ दहा में अस्सी, पांच दूना के दस, सात तिहाई इक्कीस दूना बयालीस, ठीक है। नेक्स्ट बोला है कि दो संख्याएं हैं भाई, उसका लॉसा जो है मसा का 114 गुना है, समझिएगा बढ़िया क्वेश्चन आ गया। एलसीएम एचसीएफ, एचसीएफ अगर एक यूनिट है ना तो उसका मसा जो है 114 यूनिट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि 114 गुना बोल रहा है, मैं नहीं क्वेश्चन बोल रहा है। यदि लसा और मसा का योग तेईस सौ है, यानी दोनों का योग कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे रेशियो के टर्म्स में 115, लेकिन क्वेश्चन दिया है तेईस सौ, ठीक है, तेईस सौ कटाना पड़ जाएगा यार, ठीक है, इतना हो गया, ठीक है ठीक है, तो काटिए, तेईस से कटेगा, एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, इसको हम लिख देते हैं तेईस मल्टीप्लाई बाई सौ, इसको लिख देते हैं एक सौ पंद्रह, काट के देख लेते हैं, थोड़ा सा आप बढ़िया क्वेश्चन समझिएगा। तेईस पाँचे होता है एक सौ पंद्रह, पाँच बीस होता है सौ, यानी एक यूनिट का वैल्यू बीस हो गया, तो एक सौ चौदह यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो बीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, और एचसीएफ तो एक, एक है तो बीस यूनिट हो गया, ठीक है। आप समझिए बीस हो गया यूनिट नहीं, अब बीस आपका सीधा सीधा आ गया, इसका बीस हो गया, इसका बीस मल्टीप्लाई बाई एक सौ चौदह। बोला कि एक संख्या तीन सौ अस्सी है तो दूसरी संख्या, आपको पता है कि पहली संख्या मल्टीप्लाई बाई दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, तो एलसीएम मल्टीप्लाई बाई एचसीएफ, ठीक है। तो पहली संख्या कितना है मेरे भाई, तो एक संख्या तीन सौ अस्सी है, दूसरी संख्या हमें नहीं पता है, एक्स मान लीजिए। एलसीएम कितना है, तो एलसीएम एक सौ चौदह मल्टीप्लाई बाई बीस है, और एचसीएफ कितना है तो बीस है। बट्टे में तीन सौ अड़तीस को हटा के कर दीजिए ना, तीन सौ अस्सी है, तीन सौ अस्सी, ठीक है। अब काटिए, काट के देखिए तो कट रहा है, उन्नीस छके हो जाएगा एक सौ चौदह, उन्नीस दुना के अड़तीस, यानी कि बीस बीस कैंसिल हो गया, बीस छके एक सौ बीस है, तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है यार, ठीक है। नेक्स्ट, इसका बहुलक पता करना है भाई, कौन सबसे ज्यादा बार रिपीट हुआ है, आप लोग दिमाग लगाकर बताइए मुझे कौन सबसे ज्यादा बार रिपीट हुआ है, दिमाग लगाइए। अस्सी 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 तीन बार रिपीट हुआ है, और कोई और कोई सत्तर सत्तर दो बार अस्सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो ज्यादा बार रिपीट करेगा वही आपका मोड होता है यार, ठीक है। नेक्स्ट बोला वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे दोगुना करने पर वह इतना इतना से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। पहले दोगुना को छोड़ दीजिए और सारे चीज को छोड़ दीजिए, मैं जो बोलता हूं उसको सुनिए। मैं आपसे पूछता हूं कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो चार, छह, नौ और बारह, चौदह से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। तो आप कहेंगे कि एलसीएम निकाल दीजिए। एलसीएम कैसे निकालते हैं, किसी एक संख्या को ले लीजिए, यानी कि चार को ले लीजिए, दो दूना के चार, इसमें खोजिए छह मिल रहा है नहीं तो दो आ, तीन से गुणा कर दीजिए, नौ खोजिए तीन मिल रहा है तीन नहीं तीन से गुणा कर दीजिए, बारह खोजिए यहाँ पर चार तीन बारह मिल रहा है कोई बात नहीं, चौदह खोजिए दो सात चौदह सात नहीं मिल रहा है सात से गुणा कर दीजिए। ये हो गया एलसीएम, यानी कि दो दूना चार तिहाई बारह तिहाई छत्तीस मल्टीप्लाई बाई सात, छत्तीस मल्टीप्लाई बाई सात कितना हो जाएगा, छह सात बयालीस के दो, सात तिहाई इक्कीस, चार पच्चीस, दो सौ बावन। अब मामला समझिए, बोला कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए कौन सी है जिसे दोगुना करने पर इतना से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। ये संख्या दोगुना करके लिखा गया है दोस्त, एकदम ध्यान से देखना, ठीक है। तो दोगुना लिखा गया है तो वो संख्या ना पता करना है तो दो सौ बावन बट्टे दो कर दीजिएगा, ठीक है। नहीं समझ में आता है रट लीजिएगा, ठीक है, यही उपाय है। एक सौ छब्बीस, ये नहीं कि इसका दो सौ बावन का दोगुना कर दीजिएगा फिर तो आपका बोरा में जाना तय है। नेक्स्ट तीन सौ पंद्रह के, अच्छा यदि किसी यदि तीन सौ पंद्रह किसी संख्या का पांच बाई चार का सात बाई आठ है तो उस संख्या का पांच बाई नौ क्या होगा। क्या बोला है, किसी संग यदि तीन सौ पंद्रह किसी संख्या का, अच्छा मान लीजिए यक्स का पांच बाई चार का सात बाई आठ आपको तीन सौ पंद्रह दिया है, तो सबसे पहले यक्स निकाल लीजिए, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, तो तीन सौ पंद्रह मल्टीप्लाई बाई चार मल्टीप्लाई बाई आठ, डायरेक्ट उल्टा हो जाएगा पांच मल्टीप्लाई बाई सात। अब बोला है उस संख्या का पांच बाई नौ, तो पांच बाई नौ निकाल दीजिए, संख्या तो यक्स माने हैं, बस इसकी का कैलकुलेशन कीजिए दोस्त, करना तो पड़ेगा आप ही को। पांच पांच कैंसिल हो गया, नौ तिया सत्ताईस कट जाएगा, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, सत्ताईस चार नौ पाँच पैंतालीस, सात से कट जाएगा सात पाँच पैंतीस, पांच चौके बीस, बीस बाटे एक सौ साठ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बोला संगीता साधारण ब्याज की चार साढ़े चार परसेंट वार्षिक दर पर तीन लाख सत्तर हजार है, ठीक है, कुछ भी है, तीन लाख सत्तर हजार रुपये जमा करती है तो उसे दो वर्ष के बाद कितनी धनराशि मिलेगी। भाई दो वर्ष के बाद जब उसे धनराशि मिलेगी तो साधारण ब्याज की दर पर जमा की है तो एसआई के साथ साथ उसका राशि भी मिलेगा, यानी अमाउंट हमसे पूछ रहा है। तो अमाउंट कैसे निकालते हैं, दो बरस दिया है तो मूलधन का आरटी परसेंट होता है एसआई, लेकिन सौ प्लस आरटी परसेंट निकाल देंगे तो हो जाएगा अमाउंट। जैसे देखिए सैंतीस पर तीन शून्य है, साढ़े चार दुना के नौ परसेंट आपका हो जाएगा एसआई, लेकिन हमें अमाउंट चाहिए तो एक सौ नौ परसेंट कर दीजिए, एक सौ नौ परसेंट, परसेंटेज से डबल शून्य खत्म, लास्ट में जीरो आएगा, सबके लास्ट में जीरो है, नौ सात तिरसठ यानी जीरो के बाद तीन आएगा, ठीक है, सब में आपका तीन है नहीं, सब में तीन नहीं है, बी में है डी में है, ठीक है। अब समझिए गुणा करना पड़ेगा क्या यार, ये हो जाएगा, गुणा करना पड़ेगा या फिर दिमाग लगा लीजिए दोस्त, ठीक है। 370 है, अगर 10 से गुणा करेंगे तो 3000 के पार जाएगा, इतना छोटा आंसर कभी नहीं होगा यार, ठीक है। 370 में 109 से गुणा कीजिएगा, यानी 100 से गुणा कीजिए तो मान लीजिए 370 पर डबल सोना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, जबकि ये बहुत कम दिया है। ऑप्शन नंबर बी मारो ने 65। दिमाग लगाइए दिमाग, और दिमाग को थोड़ा सा खोल के रखिए तब समझ में आएगा, ठीक है। बोल रहा है कि एक अस्थिर बाजार, ठीक है, अस्थिर नहीं होता है, स्थिर बाजार होता है, ठीक है। स्थिर बाजार में एक वस्तु भिन्न तिथियों पर ग्यारह रुपए, नौ रुपए, आठ रुपए और दस रुपए के यूनिट मूल्य पर खरीदी, इसके क्रय मूल्य दो रुपया अधिक मूल्य पर बेचा गया, तो प्रतिशत में सबसे अधिक लाभ किसको हुआ? दो रुपया अधिक मूल्य पर बेचा गया है मेरे भाई, ठीक है, तो दो रुपया का लाभ होगा। अरे दो रुपया अधिक मूल्य पर बेचा गया, जैसे ग्यारह रुपया का वस्तु है, दो रुपया अधिक यानी तेरह में बेच दिया समझ लीजिए, तो दो रुपया का लाभ हुआ। सीपी पर लाभ होगा दो बटे ग्यारह, ठीक है, तो अधिक लाभ पूछ रहा है तो समझिए, तो दो का लाभ हुआ दो बटे ग्यारह मल्टीप्लाई बाई सौ। दूसरा में भी दो रुपया लाभ हुआ और सीपी हो जाएगा नौ मल्टीप्लाई बाई सौ। तीसरा में भी दो रुपया लाभ हुआ आठ मल्टीप्लाई बाई सौ। चौथा में भी दो रुपया लाभ हुआ, दस रुपया सीपी है तो दो बाई दस मल्टीप्लाई बाई सौ। देखिए एक चीज समझिए, ऊपर दो सौ हर एक में समान है, ठीक है, हर एक में समान है दो सौ, और नीचे आपको ग्यारह दो सौ रुपया ही ग्यारह आदमी को बांटना है, इस तरह समझिए। दो सौ रुपया है नौ आदमी को बांटना है, दो सौ रुपया है आठ आदमी को बांटना है, दो सौ रुपया दस आदमी को बांटना है। तो दोस्त जब आठे आधे आठ आदमी को बांटना रहेगा तभी ना ज्यादा ज्यादा मिलेगा, तो अधिक लाभ किसमें हो जाएगा? ऑप्शन सी में। अरे सी में नहीं समझ आता है ना तो कैलकुलेशन कीजिए, क्योंकि दो सौ रुपया है आठे आदमी बांटना है तो ज्यादा ज्यादा मिलेगा, सब में नौ ग्यारह और दस आपको ज्यादा ज्यादा है, ठीक है, बेस ज्यादा है तो जाहिर सी बात है कि वैल्यू कम आएगा, लेकिन बेस कम है तो वैल्यू ज्यादा आएगा, ठीक है, सिंपल सा फंडा है। बोला है कि दो बट्टे चार और जीरो पॉइंट छह के बीच परिमेय संख्या ज्ञात करना है भाई। दो बट्टे चार कितना हो जाएगा, पांच चौके बीस, यानी दो चार पांच बीस और जीरो पॉइंट छह, इसके बीच में हमें परिमेय ज्ञात करना है। देखो करिए, करना तो पड़ेगा, कहीं दिमाग लग रहा है। इक्कीस बटे चालीस करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव चालीस पाँच दो सौ हो जाएगा, बचेगा दस, फिर आएगा चालीस दूना के अस्सी आ जाएगा यार, इसके बीच में आएगा फाइव टू ना, ठीक है, तो आपका आंसर तो यहीं सेटिस्फाई कर गया, ज्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ा, ठीक है। नेक्स्ट बोला एक कर्मचारी के वेतन में तीस परसेंट की वृद्धि की गई जिससे इसका वेतन नौ सौ दस रुपया हो गया, तो बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन कितना था? तीस परसेंट वृद्धि यानी कि एक सौ तीस परसेंट का वैल्यू क्वेश्चन आपसे दे दिया, कितना भाई, नौ सौ दस रुपया। पूछ रहा है कि पहले उसका वेतन क्या था, तो सौ परसेंट, तो नौ सौ दस बट्टे में एक सौ तीस मल्टीप्लाई बाई सौ, जीरो जीरो कैंसिल, तेरह सात इक्यानवे यानी कि सत्तर सात सौ सात सौ, ठीक है। नेक्स्ट एक सौ तीस, नब्बे, पच्चीस, सतहत्तर, ढाई सौ, सौ का आपको क्या बताना है, माध्य। सबको जोड़कर जितनी संख्या है भाग दे दीजिए। सात पांच बारह के दो, दस, पच्चीस, दस, पैंतीस, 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 अरे पच्चीस, दस, पैंतीस, पैंतीस, नौ कितना हो जाएगा, पच्चीस, दस, पैंतीस, ये नौ और कैरी का एक दस, तो पैंतीस, दस, पैंतालीस, पैंतालीस, पाँच, पचास, चार, चौवन, चौवन, तीन, संतावन और संतावन, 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 दस हो जाएगा सड़सठ, यानी कि छह सौ बहत्तर। टोटल संख्या कितना, एक दो तीन चार पाँच छह संख्या है, छह से भागा दे दीजिए, साठ से कट जाएगा ग्यारह छह के छाछठ, बच गया एक, छह दूना के बारह, एक सौ बारह आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बोला कि एक मिठाई की ढाई सौ ग्राम मात्रा में बीस ग्राम काजू है और तीस ग्राम बादाम है। भाई वाह, इस मिठाई को साढ़े तीन सौ ग्राम मात्रा में काजू और बादाम क्रमशः कितने ग्राम होंगे, समझिएगा। <laughs> देखिए बीस ग्राम काजू है तो बीस ग्राम काजू टोटल ढाई सौ में है, ठीक है, ढाई सौ में है, परसेंटेज में निकाल रहे हैं कि कितना परसेंट काजू है, ठीक है, तो जीरो जीरो पच्चीस चौके हो जाएगा सौ, यानी कि आठ परसेंट काजू है। समझिएगा जो समझाना चाह रहा हूं, फिर बता देता हूं बोल के यार। जैसे कि पांच लीटर दूध है, उसमें दो परसेंट पानी है, तो क्या दस परसेंट दूध कर दीजिएगा तो उसमें पानी चार परसेंट हो जाएगा? नहीं, दो ये परसेंट रहेगा, वही बात है, ठीक है, उसी बात को हम समझाना चाह रहे हैं। जैसे देखिए तीस परसेंट बादाम है, ठीक है, तीस परसेंट बादाम है, जीरो जीरो कैंसिल, पच्चीस चौके सौ, चार तिहाई बारह परसेंट बादाम है, ठीक है, बारह परसेंट बादाम है, ठीक है दोस्त, बारह परसेंट बादाम है, बारह परसेंट बादाम हो गया। तो बोला कि साढ़े तीन सौ ग्राम मात्रा में काजू और बादाम कितने प्रतिशत है, तो साढ़े तीन सौ में कितना परसेंट काजू बादाम हो जाएगा, तो बारह आठ हो जाएगा बीस परसेंट, ठीक है, सही है, निकाल कर देखें। अच्छा अलग अलग पूछ रहा है ना, काजू अलग बादाम अलग, ऑप्शन देखिए ना, मैं देख ही नहीं रहा था, ठीक है। तो कितना हूं ग्राम लीजिएगा, साढ़े तीन सौ लीजिए, पाँच सौ, छह सौ, आठ सौ, दस सौ, एक करोड़, कितना हूं लीजिए, उतना में आठ परसेंट रहेगा, तो आठ परसेंट काजू दे दीजिए, आठ बट्टे सौ, जीरो जीरो कैंसिल, पाँच सात पैंतीस, पाँच दूना के दस, दो चौके आठ, चार दूना सात चौ अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस परसेंट काजू, अट्ठाईस ग्राम काजू है मेरे भाई, ठीक है, अट्ठाईस ग्राम काजू है। और बादाम देखिए तो साढ़े तीन सौ का बारह परसेंट निकाल दीजिए, क्योंकि बारह परसेंट बादामे है, तो बारह परसेंट बादाम हो गया, जीरो जीरो कैंसिल, पाँच दूना के दस, पाँच सात पैंतीस, दो छः के बारह, छः दूना के छः सात बयालीस, यानी बयालीस ग्राम जो बादाम है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन था यार। बोला है शुरुआत बिंदु पर एक बस लड़कों और की संख्या और लड़कियों की संख्या से दोगुनी है, लड़कों की संख्या लड़कियों से दोगुनी है। देखिए बॉयज जो है गर्ल्स से दोगुनी है, गर्ल्स एक है तो बॉयज दो है, ठीक है, मैं नहीं क्वेश्चन बोल रहा है, ठीक है।
बोला है कि रास्ते में पंद्रह लड़के उतर जाते हैं, यक्स के टर्म्स में मान लीजिए, ठीक है, पंद्रह लड़के उतर जाते हैं यानी कि टू एक्स माइनस पंद्रह हो जाएगा, और दस लड़कियां बस में चढ़ जाती है, तो पहले कितना थी, यक्स थी और दस चढ़ गई, जिससे लड़के और लड़कियों की संख्या बराबर हो जाती है, ठीक है भाई। तो ये दोनों को बराबर कर लीजिए, ठीक है, दोनों को बराबर कर लीजिए। यात्रा की शुरुआत में लड़कों की संख्या यक्स निकाल के दोगुना कर दीजिए, तो बेसिक हुआ। आइए समझाते हैं कि क्रॉस प्रोडक्ट कैसे लगाते हैं जब दो टर्म्स वैरी करता है। बहुत जने को नहीं लगाने आता है दोस्त, ठीक है, लेकिन आइए सिखाते हैं। चलिए पढ़ाऊंगा तब सिखाऊंगा। हालांकि दो एक के अनुपात में है लड़का लड़की भाई, बाद में बोला है कि लड़के और लड़कियां की संख्या बराबर हो जाती है, तो बराबर हो जाएगा तो एक एक के अनुपात में हो जाएगा। अरे बराबर दस दस होगा तो एक अनुपात एक, बीस बीस होगा एक अनुपात एक, तीस तीस होगा एक अनुपात एक, पच्चीस पच्चीस एक अनुपात एक, कुछ भी लीजिए एक अनुपात एक ही होगा, ठीक है। और लड़का उतर रहा है पंद्रह को और लड़की चढ़ रही है दस को, बस क्रॉस मारिए ना, देखिए कैसे मारा जाता है क्रॉस। दो एक कम दो, एक एक कम एक, दो में से एक गया एक यूनिट, दस एक कम दस, पंद्रह एक कम पंद्रह, दस में से माइनस पंद्रह गया, घटने जुड़ने के बजाय घट ही जाएगा तो पच्चीस हो जाएगा। एक यूनिट का वैल्यू आ गया पच्चीस। तो बोला है लड़कों की संख्या, लड़कों की संख्या दो यूनिट है, पच्चीस दूना के पचास। सेकेंड में मार सकते हैं बोर्ड पर ही, जैसे एग्जाम में आपका क्वेश्चन दिखे स्क्रीन पर उड़ा दीजिएगा, लेकिन समझे रहिएगा तब। रेशियो में बहुत बड़ा इसका यूज पड़ता है दोस्त। जब किसी संख्या में छह जोड़ दिया जाता है और दूसरी संख्या में सात घटा दिया जाता है तो बहुत लोग रेशियो लगाने, रेशियो को टर्म्स में नहीं बनाते हैं, लगते हैं एक्स वाई जेड मानने, ठीक है। उन लोगों को चाहिए कि दोनों में बराबर चेंजेस करे, छह का चेंजेस करे या फिर आठ का, लड़की आठे बढ़ रही है तो लड़का आठे बढ़े तब बना लेते हैं, लेकिन इस तरह जब वैरी करके चेंज करता है दोनों में ना तो बहुत लोग को नहीं आता है। नेक्स्ट, चक्रवृद्धि ब्याज आज पूर्णांक वन बाई तीन परसेंट वार्षिक दर पर सत्रह सौ अट्ठाईस रुपये कितने वर्ष में इक्कीस सौ संतानवे रुपया हो जाएगी। देखिए भाई अमाउंट कैसे निकालते हैं, तो आप कहेंगे P into one plus R बच्चे में सौ टू द पावर एन, आठ पूर्णांक एक बाई तीन परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू समझ लीजिए, आठ तीन चौबीस एक पच्चीस बट्टे तीन हो जाएगा, पच्चीस बट्टे तीन सौ रहने दीजिए ना, पच्चीस बाई तीन परसेंट रखने दीजिए क्योंकि फार्मूला यूज कर रहे हैं। तो अमाउंट कितना है तो इक्कीस सौ संतानवे। प्रिंसिपल आपको सत्रह सौ अट्ठाईस भाग हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, ठीक है, ध्यान से समझना। वन प्लस रेट कितना है तो पच्चीस बट्टे में परसेंटेज हटेगा तो आप यहाँ पर पच्चीस बट्टे तीन परसेंट है तो पच्चीस बट्टे में यहाँ पर सौ से गुणा हो जाएगा तीन सौ हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ। पावर हो जाएगा एन, एन आपको इंडिकेट करता है टाइम को, काट के देखिए ना थोड़ा सा, बढ़िया क्वेश्चन है। पांच से कट जाएगा, पांच से पांच से पांच से पांच से पांच से पच्चीस, पांच एक सौ पच्चीस, पच्चीस छक्के पच्चीस बरैया तीन सौ कट जाएगा क्या, पच्चीस छक्के होता है डेढ़ सौ तो बारह बार में कट जाएगा, ठीक है, बारह। इक्कीस सौ संतानवे किसका क्यूब होता है मेरे भाई, तो आपको पता होना चाहिए कि तेरह का, और ये होता है सत्रह सौ अट्ठाईस तो सबको पता होगा कि बारह का, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं तेरह बट्टे बारह का होल क्यूब। यहाँ पर बारह एक कम बारह प्लस एक हो जाएगा तेरह बट्टे में बारह और पावर हो गया यन। बेस आपको बराबर है तेरह बट्टे बारह, तेरह बट्टे बारह, तो जाहिर सी बात है कि पावर भी बराबर होगा तो एन बराबर थ्री आ गया, ठीक है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, तीन वर्ष। नेक्स्ट।
बोला पच्चीस परसेंट के लाभ पर पच्चीस सौ रुपया में बेची गई है कोई वस्तु तो लाभ की राशि देखो भाई, पच्चीस परसेंट की लाभ यानी कि एक सौ पच्चीस परसेंट पर बेचा गया है तो कितना में बेचा गया है, तो पच्चीस सौ में। सौ परसेंट सीपी निकालते हैं तो पच्चीस सौ का हो जाएगा कितना, एक सौ पच्चीस मल्टीप्लाई बाई सौ, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, पच्चीस पाँच आ पच्चीस, पाँच सौ चौके हो जाएगा एक हजार, ठीक है, एक हजार, एक हजार आ गया आपका सीपी, लेकिन इसको बेच दिया है पच्चीस सौ में, तो एक हजार सीपी बेच दिया पच्चीस सौ में, ठीक है, माफ कीजिएगा पाँच चौके बीस, दो हजार आ रहा है, ठीक है, दो हजार, ठीक है, दो हजार सीपी और बेच दिया पच्चीस सौ में तो पाँच सौ रुपया का लाभ नहीं हो गया, तो आप कहेंगे बिल्कुल। नेक्स्ट बोला है कि पी क्यू की अपेक्षा चार गुना तेजी से काम करता है, यहाँ पर पी है यहाँ पर क्यू है, क्यू की अपेक्षा चार गुना यानी कि पी का एफिशिएंसी चार हो जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अरे पी एक काम को क्यू की अपेक्षा चार गुना गति से करता है, ठीक है, तो एफिशिएंसी ज्यादा होगा यानी कि ज्यादा ताकतवर होगा। बोला काम को समाप्त करने में क्यू पी की अपेक्षा सत्ताईस दिन अधिक लेता है, तो अगर डे निकालना चाहें तो आपको पता है कि एफिशिएंसी का उल्टा होता है डे, तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा चार। डे में कितना का अंतर है, तीन यूनिट का, लेकिन क्वेश्चन बोला है कि सत्ताईस अधिक है यानी कि सत्ताईस यूनिट का, एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा नौ, तो डे कितना हो जाएगा, तो एक यूनिट का वैल्यू हो गया नौ और चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो नौ चौके छत्तीस। टोटल वर्क निकालना चाहें तो जो भी डे दिया रहता है, तो आपको कई बार मैं बोलता हूं कि टोटल डे टोटल माफ कीजिएगा टोटल वर्क निकालने के लिए जो भी डे दिया रहता है उसका लीजिए एलसीएम और मान लीजिए कि टोटल वर्क है नौ छत्तीस का एलसीएम छत्तीस और छत्तीस हो गया टोटल वर्क। तो अब बोला है कि वे साथ साथ काम करते हैं तो काम कितने दिन में समाप्त होगा, तो छत्तीस काम है और एफिशिएंसी कितना है, तो चार एक पांच के एफिशिएंसी से कर रहा है तो छत्तीस बटे पांच यानी पांच सात पैंतीस, सात पूर्णांक एक बटे पांच दिन। बढ़िया क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन। नेक्स्ट, कोस थीटा बराबर चार बट्टे पांच तो sec theta plus tan theta समझिएगा। कोस थीटा बराबर क्या होता है, तो आप कहेंगे कि परपेंडिकुलर बट्टे में, माफ कीजिएगा बेस बट्टे में हाइपोटेनियस, या सिंपल शब्दों में बोलें तो आधार बट्टे में कर्ण। चार बट्टे में पांच आधार हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। तो आपको पता है कि तीन चार पांच ट्रिपलेट होता है, तो तीन क्या हो जाएगा, तो लंब। यहाँ पर सेक थीटा पूछ रहा है तो कोस का अपोजिट होता है सेक, तो डायरेक्ट हो जाएगा पांच बट्टे चार। टेन थीटा, टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार, लंब तीन है, आधार कितना है चार, तो चार लिख दीजिए, पांच तीन आठ बटे में चार यानी कि दो। नेक्स्ट बोला है कि पंद्रह पंद्रह बारह बीस का चतुर्थानुपाती, डायरेक्ट प्रोपोर्शन लगाइए भाई, बारह बट्टे पंद्रह बट्टे बारह बराबर बीस बट्टे में यक्स बरा लीजिए, क्योंकि चतुर्थानुपाती यहाँ पर यक्स का वैल्यू पूछा है। पांच तिया पंद्रह, पांच चौके बीस, तीन चौके बारह, यक्स बराबर कितना आ गया, तिर्यक मल्टीप्लाई कर दीजिए, सोलह इज योर राइट आंसर, ठीक है सोलह। नेक्स्ट।
बोल रहा है कि एक कार एक निश्चित दूरी को 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 8 घंटे में तय करती है और इसी दूरी को 5 घंटे में तय करने के लिए इसकी चाल में कितनी वृद्धि होना चाहिए। देखिए इसी दूरी को डिस्टेंस कांस्टेंट हो, d बराबर कांस्टेंट, क्या बताए हैं, we one T one बराबर होता है we to T to, ठीक है, अप्रोच लगा ही लीजिए। We one पचास है, टी वन कितना है आठ है, we to कितना है तो पचास में बोल रहा है कि कितना चाल वृद्धि करना चाहिए तो यक्स कर दिए, टाइम कितना लगा पांच, बस पांच से आ, टाइम कितना लगा पांच, सही है ना, सही है सही है सही है। पांच दाम में पचास से हो जाएगा अस्सी बराबर पचास प्लस यक्स, यक्स बराबर कितना हो जाएगा पचास घट जाएगा, हो जाएगा तीस, यानी कि तीस किलोमीटर पर आवर की वृद्धि करना चाहिए। नेक्स्ट संतानवे समझिए, बोला नमक की दो किस्म किस्म है, टी है और यस है। पच्चीस रुपया और पैंतीस रुपया प्रति किलो के हिसाब से चार अनुपात छह के अनुपात में मिश्रित किया जाता है। पच्चीस के हिसाब से चार किलो इसको मान लीजिए तो कितना हो जाएगा सौ रुपया, यानी कि सौ यूनिट है। और पैंतीस के हिसाब से छह किलो का कितना हो जाएगा, किलो मान लेते हैं मैं प्रति किलो, यहाँ पर किलो नहीं है यूनिट के टर्म्स में है, फिर भी किलो मान के देखिए क्योंकि परसेंटेज में पूछ रहा है तो परसेंटेज में आपका सारा चीज कट जाएगा, कॉन्स्टेंट देने की कोई जरूरत नहीं है। छह पाँच तीस के शून्य, छह तीन अठारह तीन इक्कीस, दो सौ दस। अब बोला है कि मिश्रित को सैंतीस रुपया प्रति केजी की दर से बेच दिया, यानी कि टी प्लस एस को मिला दिया, तो छह चार दस यूनिट को बेचेगा सैंतीस के हिसाब से तो तीन सौ सत्तर रुपया में बेचेगा। यहाँ पर सबसे पहले जीरो जीरो तो कैंसिल कर दो ना यार, रेशियो के टर्म्स में ले लो, इक्कीस दस हो जाएगा इकतीस, इकतीस की वैल्यू सैंतीस में बेच दिया, इकतीस का सामान सैंतीस में छह का लाभ हुआ ओवर इकतीस मल्टीप्लाई बाई सौ। लगभग पूछ रहा है कुछ समय के लिए हम क्या करते हैं कि इकतीस को तीस मान लेते हैं तो हो जाएगा छह पांच तीस, पांच से हो जाएगा बीस, यानी कि बीस के आजू बाजू जो आंसर है वही ले लीजिए, यानी बीस आजू बाजू में बीस है तो बीस ले लीजिए, उन्नीस पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। नेक्स्ट बोला zero point three multiply by zero point three multiply by zero point zero three, ये देखो गुणा करना है। सबसे पहले कांस्टेंट का गुणा कीजिए, तीन तिया छह तिया तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी तो हो गया। अब देखिए एक अंक के बाद दशमलव, दो दो चार दो छह अंक के बाद दशमलव आएगा, यानी कि नीचे आ जाएगा ये, आ, ये दस के पावर छह, तो दस के पावर छह ऊपर जाएगा तो दस के पावर छह निगेटिव हो जाएगा। ये तो भाई समझने वाली बात है, NTPC CBT-2 की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपको अपने आप से समझना पड़ेगा। देखिए बोला एक बटे में तिरालीस पॉइंट टू ए का वैल्यू इतना है, तो बोला है कि one upon zero point zero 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 four three two one का वैल्यू क्या होगा। देखो इतना का वैल्यू दिया है, हम कितना दशमलव खिसका दिया है, एक दो तीन, दो अंक के बाद दशमलव है ना, यहाँ कितना कर दिया है, दो अंक के बाद दशमलव हटा दो, तो एक दो तीन चार पांच अंक के बाद दशमलव खिसका दिया है, तो पांच यहाँ पर गुणा कर दो, तो पांच अंक के बाद दशमलव है तो पांच अंक के बाद दो दो चार पांच अंक के बाद यहाँ पे दशमलव है, खुदा ना खास्ता डायरेक्ट आंसर आ जाएगा तेईस चौदह यार, ठीक है। दशमलव खिसकाना सीखिए, नहीं समझ में आता है तो मेरे से पूछिए, हालांकि आप बेसिक से ही करेंगे, अभी भी आपको समझ में नहीं आया होगा मेरे हिसाब से, फिर भी इतना सिंपल है तो फिर दोबारा मैं बता भी नहीं सकता, ठीक है।
बोला कि एक्स वाई एक ही स्थान से एक ही दिशा में 20 किलोमीटर और 50 किलोमीटर की चाल से चलती है, लेकिन वाई एक्स के जाने के 6 घंटे बाद चलती है, तो शुरुआती स्थान से कितनी दूरों पर दोनों मिलेगी। देखिए चाल का रेशियो दिया है 20 50, टाइम का रेशियो हो जाएगा 50 20 उल्टा, क्योंकि टाइम होता है स्पीड का उल्टा। पांच दो आपका आ गया टाइम। टाइम में तीन यूनिट का डिफरेंस, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है कि छह घंटे बाद एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, दो घंटा, ठीक है, दो घंटा। तो अब पूछ रहा है दूरी, तो दूरी कितना हो जाएगा, तो पांच यूनिट यहाँ पर समय है, तो पांच यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा दस, और यहाँ पर बीस चाल है तो दस मल्टीप्लाई बाई बीस कर दीजिए, दो सौ आंसर हो जाएगा, ठीक है, दो सौ। अरे मेरे भाई समय आ, समय मल्टीप्लाई बाई चाल आपका डिस्टेंस नहीं होता है, तो आप कहेंगे बिल्कुल। आइए लास्ट क्वेश्चन, एक वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका विकर्ण बारह सेंटीमीटर है। ये वर्ग है, इसका डायगोनल आपको बारह है, तो आपको पता है कि डायगोनल यानी कि विकर्ण बराबर क्या होता है, तो रूट अंडर टू है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, तो बारह बटे में रूट टू। अब पूछ रहा है इसका बारह सेंटीमीटर का आधा है, माफ कीजिएगा, बोला जिसका विकर्ण बारह सेंटीमीटर का आधा है, इसको मैं देख ही नहीं रहा था, ठीक है, तो छह हो जाएगा ना, ठीक है, छह, ठीक है, छह। क्वेश्चनों गजब गजब भरमा देता है दोस्त, ठीक है। एरिया निकालना है तो एरिया निकालना है तो डायरेक्ट भुजा का स्क्वायर कर दीजिए, ए स्क्वायर करेंगे तो छह का स्क्वायर छत्तीस और दो का रूट दो का स्क्वायर दो हो जाएगा, तो छत्तीस बटे दो कितना हो गया, अठारह, अठारह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो कैसी लगी है जानकारी कमेंट करके जरूर बताइए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट शिफ्ट के सोल्यूशन के साथ, यानी उन्नीस एक दो हजार सत्रह का लास्ट शिफ्ट यानी कि थर्ड शिफ्ट का सोल्यूशन। इसके बाद दो हज़ार सत्रह का सारा पेपर डिस्कस हो जाएगा NTPc mains वाला, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू वेरी मच। ज्यादा वीडियो लंबी नहीं करते हैं।